नमस्कार, आप देख रहे हैं अमर उजाला डॉट कॉम। मैं नीलेश शर्मा आज बात करता हूं आलू की। चूँकि सब्जियों के दाम इस समय काफ़ी बढ़े हुए हैं और सब्जियों के राजा आलू की भी इस समय मार्केट में भाव चढ़ा हुआ है। इस समय आलू 30 से 40 रुपए किलो मार्केट में बिक रहा है। बताया जाता है कि आलू की महंगाई के पीछे एक बड़ा कारण कम पैदावार और दूसरे राज्यों से आई डिमांड भी है। इस समय किसानों ने आलू शीतगृहों में भंडारित कर रखा है। जैसे जैसे किसानों को भाव मिल रहा है, किसान आलू अपना निकाल के बाजार में, मंडियों में बेच रहे हैं। आलू के साथ ही अन्य सब्जियों के भाव भी आसमान छू रहे हैं। फूल गोभी 120 रुपये तो वहीं पत्ता गोभी 60 रुपये किलो बिक रही है। टमाटर, प्याज और कटहल 60 रुपये किलो बिक रहा है, जबकि शिमला मिर्च 120 रुपये किलो बिक रही है। भिंडी और बैगन बाजार में 30 रुपये किलो बिक रहा है, जबकि लौकी और तोरई 20 रुपये किलो बिक रही है। बाजार में हरा धनिया 200 रुपये किलो तो वहीं हरी मिर्च 80 रुपये किलो बिक रही है। मिर्च और हरे धनिया के दाम बढ़ने से सब्जियों में तड़का लगाना भी अब महंगा हो चुका है। व्यापारियों का कहना है कि हरी सब्जियों के दाम बारिश के कारण बढ़े हुए हैं। आगरा और आसपास के जिलों में आलू की बम्पर पैदावार होती है। मैनपुरी, एटा, फिरोजाबाद ये ज़िले आगरा के साथ साथ आलू के अच्छे उत्पादक हैं। यहाँ आलू भंडारित है। मैं इस समय मैनपुरी के चंदेल कोल्ड स्टोर में हूँ। जैसा कि आप देख रहे हैं, शीतगृह से आलू निकासी हो रही है। उसके बाद आलूओं को बोरों में पैक करके बाहर भेजा जा रहा है।
आलू की बात करें तो आलू इस बार बहुत ही ऊंचे दामों में बिक रहा है, जिसकी मुख्य वजह तो है कि जब आलू की खुदाई हो रही थी उस वक्त साउथ की तरफ से जो डिमांड आई उसमें आलू हमारे क्षेत्र से काफ़ी बाहर चला गया, जिससे हमारे क्षेत्र में आलू कम रह गया। और आज स्थिति यह है कि आलू बाईस रुपये से लेके तीस रुपये किलो तक बिक रहा है हमारे हमारे स्थान पर, हमारे परिसर पर। और यही बाज़ार में जाके पैंतीस से लेके चालीस रुपये किलो तक बिक रहा है।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।